नवश्कार दोस्तों आप ये देख रहे हैं एकोवा फिल्टर कमपनी का इस्टिलनेस इस्टिल आरो प्लांट फिनिशिंग बताने की जुरुत नहीं है आप खुद देख सकते हैं इसकी शाइन देख करके इसके इस्टिल की कॉलिटी का पंदाजा लगा सकते हैं ये रहा मेरा औरा वाटर पंप जो की PNC कमपनी का डेड़ एच्पी का बिक साइज में है हमारी मेंब्रेन हाउजिंग हमारी पाइप सब SS304 की बनी हुई है जिंदल इस्टिल जिन में यूज हुआ है फिल्टर्स की कॉलिटी आप देख सकते हैं कैमरा में साफ आपको दिख रहे है ये हमारी स्टिल की पाइप से है ये प्रेशर कंट्रोलर वाल्व है जो की प्योर और वेस्ट एड़जस्ट करता है ये हमारे मल्टी पोर्ट है जो की इनिशेटिव कंपनी का ओरिजनल है सिलेंडर्स हमारे जो है फुलिश्टील के हैं ये हमारा जंबो हाउजिंग है जिस पे आप मीटर कसा हुआ देख रहे हैं ये हमारी एकवा फिल्टर की ब्रेंडिंग है ये गोल घड़ी हमारी प्रेशर मीटर है ये हमारा कंप्रोल पैनल रहा ये हमारा प्रेशर बाउल का मीटर है ये हमारा हाई प्रेशर पंप है लूबी का जो है हम लोग हाई प्रेशर पंप इसमें देते हैं 3HP का यह हमारी complete water line है आप इसको पीछे देख सकते हैं यह मेरा UV रहा साथ ही आप हमारी water pouch packing machine देख सकते हैं जो किस plant के साथ में जानी है साड़े तीन हजार pouch एक गंटे में यह pouch machine हमारी बना करके देती है 200 ml से ले करके 400 ml तक इसमें हम adjustment कर सकते हैं machine की quality और clarity आप देख सकते हैं हम लोग machines जो होती हैं बहुत top quality की बेचते हैं हम लोग quality की साथ कोई समझवता नहीं करते हैं और आपको बता दें यह 2000 लिटर का plant और यह pouch packing मिला करके आप 5500,000 रुपए की पढ़ने वाली है जिसमें से की आपका plant जो है वो 4,10,000 रुपए का है pouch machine हमारी जो है 1,40,000 रुपए की यानि की total आपका 5,500,000 रुपए invest हो गया यह रहा इसका inner portion आप pouch machine का inner portion देख सकते हैं machine के अलावा आपको बता दे summer stable का connection कराना होगा दो water tanks खरीदनी होंगी 500 square feet का area चाहिए और आपको 5 kilowatt की बिजली का connection चाहिए इस plant को चलाने के लिए commercial connection चाहिए होता licensing में आप food license बनवा सकते हैं यह ISI plant है आप चाहे तो BIS के लिए भी apply कर सकते हैं यह 100% eligible plant है आपका मतलब यही plant आपका जो होता है वो ISI हो जाता है क्योंकि यह full steel का है जिंदल का है आप देख सकते हैं इस पे मोहर लगी हुई quality में हम लोग कोई compromise नहीं करते हैं हमारा office जो है लखनव में है ट्रांसपोर्ट नगर में आप चाहे तो plant आ करके देख सकते हैं office visit कर सकते हैं और estimate quotation ले सकते हैं जब आपको मर्जी हो तो हमसे प्लान करीच सकते हैं all over India हमारी delivery है all over India हमारी service है jumbo housing filter के तरफ आप देख सकते हैं full steel का है 304 grade में है material बहुत heavy है इसकी आप thickness देख सकते हैं यह इसका pressure gauge इसका लगा हुआ है pressure इसका filter का यह बताए है यह मेरे flow meters लगे हुए है 3600 LPS तक कि यह हमारे filters को cover करते है देख सकते है यह इसका pressure gauge है जो कि हमारे membranes और filters का बताएगा यह हमारा control panel है जो कि L&T company द्वारा बनाए गया है इसकी खासियत यह है कि automatic manual mode दोनों पे चलता है यह आप देख सकते है manual लिखा हुआ है यह आपका auto लिखा हुआ है इधर कर देंगे auto mode पे चलेगा इधर कर देंगे हमारे manual mode पे चलेगा 1354 size का इस पे हमने stainless steel 304 grade का जो की जिंदल द्वारा बनाए गया है वेसल लगाया हुआ है जिसमें एक हमारा पहले वेसल में हमारा medium पड़ता है sediment और दूसरे में हमारा पड़ता है carbon मैं multiport की बात करें तो इसमें initiative company का लगाया गया है अब आपको दिखाते है side profile इसकी यह दिखे फुल स्टील की इसकी line है जिसका TDS adjuster का line लगा हुआ है इसकी fitments बाकी है हमार यह stainless steel की पूरी membrane housing है जिसका यह bad profile है पूरा आप देखिए किलोसकर कंपनी का इसमें raw water pump 1 HP का लगाया हुआ है जो की heavy duty वाला इसमें भी normal वाले आते हैं इसके ले से लेक्ट श्वादी का लेका लेगा हुआ है पूरा है जिसकी बादा जोसकर का इसकी बादा जोरा है जोरा है झाल झाल